हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि GearBox Me Oil Kyu डाला जाता है, क्या होगा अगर GearBox में ऑयल लेवल से कम ऑयल फिलअप किया जाए, या फिर क्या होगा जब GearBox में ऑयल लेवल से ज़्यादा ऑयल डाल दिया जाएगा। दोनों कंडीशंस में क्या प्रॉब्लम आएगी और GearBox में आखिर ऑयल क्यों यूज़ किया जाता है, इसके बारे में इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। GearBox में ऑयल का इस्तेमाल ल्यूब्रिकेशन के लिए किया जाता है और साथ में ये कूलिंग भी करता है। अब दोनों बातों को समझ लेते हैं। GearBox में क्या होता है? GearBox में मोस्टली बहुत सारे गियर्स लगे होते हैं और गियर जो है वो शाफ्ट में लगे होते हैं और एक गियर से दूसरी गियर पे बहुत सारे गियर्स के अरेंजमेंट रहते हैं GearBox के अंदर, जिससे एक दूसरे में पावर जो है वो ट्रांसमिट किया जाता है, टॉर्क रिड्यूस किया जाता है, इंक्रीज किया जाता है, स्पीड को इंक्रीज किया जाता है, रिड्यूस किया जाता है। तो GearBox में होता क्या है, जब दो टीथ आपस में कांटेक्ट में आएंगे और एक दूसरे को पावर ट्रांसमिट करेंगे तो दोनों के बीच में फ्रिक्शन जनरेट होगा। फ्रिक्शन जनरेट होने की वजह से हीट भी जनरेट होगा। तो ऐसे में जो ऑयल है वो ल्यूब्रिकेंट, एज अ ल्यूब्रिकेंट यहाँ पर यूज होता है। वो क्या करता है, दोनों गियर के टीथ के बीच में लेयर प्रोवाइड करता है। विस्कोसिटी की वजह से वो चिपक जाता है टीथ के लेयर्स पर, टीथ के सरफेस पर चिपक जाता है और दोनों टीथ के बीच में एक लेयर बना देता है, जिसकी वजह से जो है वहाँ पर फ्रिक्शन जो है बहुत कम हो जाता है। फ्रिक्शन कम होने की वजह से हीट भी कम जनरेट होता है और जो आपका पावर ट्रांसमिशन है वो स्मूथ होता है, यानी कि नॉइस भी प्रोड्यूस नहीं होता है, साथ में हीट भी ज़्यादा जनरेट नहीं होता है, क्योंकि फ्रिक्शन कम होगा तो हीट भी जनरेट कम होगा और आपका जो गियर है वो स्मूथ ऑपरेशन करेगा, टिथ की लाइफ बढ़ जाएगी, यानी कि आपका टिथ जो है वो वियर नहीं होगा। अगर आप ऑयल नहीं यूज़ करेंगे तो टिथ जो है वो वियर होगा। चलिए अब बात कर लेते हैं ऑयल लेवल के बारे में। अगर आपके GearBox में ऑयल का लेवल कम होगा तो क्या होगा, प्रॉपर GearBox में जो है ल्यूब्रिकेशन नहीं हो पाएगा और आपका जो टिथ है GearBox का वो वियर हो सकता है, हीट जनरेट होगा और आपका GearBox जो है उससे साउंड आएगा, नॉइस प्रोड्यूस होगा अनवांटेड। और लो लेवल की वजह से फाइनली आपका GearBox जो है वो भी फेल हो सकता है, यानी कि आपका GearBox फेल हो जाएगा। सेकंड कंडीशन, अगर GearBox में ऑयल लेवल से ज़्यादा ऑयल फिल कर दिया जाए तब क्या प्रॉब्लम आएगी। तो ऑयल लेवल से ज़्यादा ऑयल फिल करने से प्रॉब्लम ये जनरेट होगा कि आपका जो GearBox का ऑयल सील है वो कट जाएगा, फट जाएगा, डैमेज हो जाएगा और जिसकी वजह से क्या होगा, आपका GearBox का ऑयल जो है उसका लेवल फिर से कम हो जाएगा, जिसकी वजह से फिर से आपका जो GearBox है वो फेल हो सकता है। तो आपको GearBox में ऑयल उसके लेवल के हिसाब से ही ऑयल फिल करना है। GearBox में oil level indicator दिया रहता है और उसको प्रॉपरली चेक करते रहना बहुत ज़रूरी है। अगर GearBox में कम ऑयल भी होगा तब भी प्रॉब्लम है और ज़्यादा ऑयल होगा तब भी प्रॉब्लम है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी वीडियो आपको पसंद आई हो और आपके लिए हेल्पफुल हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।